जय हिंद स्टूडेंट्स, एक्सरसाइज 8.2 से question number six. During a sale a shop offered a discount of 10% on the marked prices of all the items. What would a customer have to pay for a pair of jeans marked at rupees fourteen hundred fifty and two shirts marked at rupees eight hundred fifty each? एक सेल के दौरान एक शॉप ने डिसाइड किया कि वो हर किसी सामान पे क्या करेगा, टेन परसेंट का डिस्काउंट देगा। आप उनके वहाँ जाइए, आप कुछ भी खरीदिए आइटम, वहाँ आपको उसके जितना भी उसमें मार्क प्राइस होगा आपको उस पर कितना मिलेगा, टेन परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा। जैसे कि ये बुक है मेरे पास, इस बुक को अगर मैं मान लीजिए कि शॉप से ख़रीद रहा हूँ, मैं पहली बार में अगर देखूँगा तो यहाँ मुझे कितना दिखेगा, टू फिफ्टी। तो मैं तो ये सोचूँगा ना ये बुक टू फिफ्टी की है, तो ये क्या हो जाएगा, मार्क प्राइस। इस बुक का मार्क प्राइस क्या हो जाएगा, जो उसमें प्रिंटेड होता है वो क्या कहलाएगा आपका, मार्क प्राइस कहलाएगा। तो जैसे आप वहाँ जीन्स में भी जा देखते होंगे, शॉप में जब जाते होंगे तो वहाँ जीन्स होती हैं या कोई भी आइटम होता है उस पर हर किसी पे टैग लगा होता है। वो टैग जितना रुपीज़ शो करता है उसे क्या बोलेंगे हम, उसका मार्क प्राइस के लिए। ठीक है, अब देखिए, what would a customer have to pay for a pair of jeans marked at rupees fourteen hundred fifty. एक कस्टमर को क्या पे करना पड़ेगा अगर किसी जीन्स के पेयर, पेयर मीन्स होता है दो, दो जीन्स मिल रही है कितने में, fourteen hundred fifty, and two shirts marked at rupees eight hundred fifty each. और दो शर्ट लेनी है उसको और हर एक पे कितने का टैग लगा हुआ है, एट हंड्रेड फिफ्टी का। यहाँ पे ये समझना बहुत ज़रूरी है, कस्टमर को क्या खरीदना है, एक तो पेयर ऑफ जीन्स खरीदनी है और पेयर ऑफ शर्ट्स खरीदना है। यहाँ पे टू शर्ट्स लिखा हुआ है, यहाँ पे पेयर लिख दिया है। पेयर मतलब भी टू का होता है जोड़ा, तो पेयर खरीदना है जीन्स का। तो दो जीन्स का यहाँ पे मार्क्ड फोर्टीन हंड्रेड फिफ्टी है, लेकिन यहाँ पे टू शर्ट्स तो उसको खरीदनी है, लेकिन हर एक शर्ट पे कितना लगा हुआ है, एट फिफ्टी। यहाँ दोनों के दोनों जीन्स का कितना है, फोर्टीन हंड्रेड फिफ्टी। ये देखिए, have to pay for, for a pair of jeans marked at rupees fourteen hundred fifty and two shirts marked at rupees eight hundred fifty each. तो शर्ट्स पे तो क्या है, हर एक का एट फिफ्टी प्राइस है, लेकिन जीन्स का क्या है, दो का फोर्टीन हंड्रेड फिफ्टी है। ठीक है, तो लिखते हैं स्टेटमेंट, फिर उसके बाद आगे करते हैं। क्या दिया हुआ है यहाँ पे, given marked price of pair of jeans rupees fourteen hundred fifty. अच्छा बेटा एक चीज़ समझो यहाँ पे, ठीक है, ये मार्क्ड प्राइस को हम क्या सीपी से कंपेयर कर सकते हैं, थोड़ा सोचिए। जैसे मान लो ये बुक है, ये बुक है, अगर ये इसमें मार्क प्राइस टू फिफ्टी है तो मैं अपनी तरफ से अगर मैं किसी शॉप में जा रहा हूँ तो मैं यही तो सोचूँगा कि जो शॉपकीपर है उसने टू फिफ्टी की खरीदी होगी। मेरी नज़र में तो यही है ना, क्योंकि यहाँ पे प्रिंट तो टू फिफ्टी है। अगर वो मुझे इस पर डिस्काउंट दे रहा है, इसका मतलब मैं सोच रहा हूँ कि उसे घाटा हो रहा है। मैं अगर मान लीजिए वो मुझे दस रुपये की छूट देता है तो मैं क्या सोचूंगा, मैं ये सोचूंगा कि शॉपकीपर ने खरीदी है टू फिफ्टी की और मुझे कितने में दे रहा है, मुझे टू फोर्टी में दे रहा है। मैंने दस रुपये मतलब उससे छूट ले ली, ठीक है, या मतलब शॉपकीपर को दस रुपये का लॉस हो गया, ऐसा तो सोचूंगा ना मैं। ऐसे ही कोई और बच्चा गया, उसने भी ये बुक देखी, वहाँ पे प्रिंट था टू फिफ्टी और मान लीजिए उसको टू हंड्रेड का दे दिया, तो वो क्या सोचेगा, वो तो यही सोचेगा ना कि शॉपकीपर ने इसको खरीदा होगा टू फिफ्टी में, क्योंकि यहाँ पे प्रिंट कितना लिखा है टू फिफ्टी। तो शॉपकीपर के लिए क्या माना जाएगा यहाँ पे, ये सीपी भी बोल सकते हैं, मार्केट प्राइस को कंपेयर कर सकते हो आप किससे, सीपी, किसके, शॉपकीपर के लिए। तो यहाँ पे मैं ब्रैकेट में लिख देता हूँ सीपी, समझ में आ गया होगा आपको, क्योंकि यहाँ पे प्रिंट रेट टू फिफ्टी है तो मैं यही सोचूंगा कि शॉपकीपर भी इसे टू फिफ्टी में ख़रीदता होगा। मुझे नहीं लेना देना कि उसने चाहे वो वन रुपीज़ में ले रखी हो या टू हंड्रेड में ले रखी हो, मैं तो इसको देख के आइडिया लगाऊंगा। अगर वो मुझे टू सिक्सटी देगा तो टू सिक्सटी की देगा तो मैं सोचूंगा कि उसने प्रॉफिट कमाया है टेन रुपीज़। अगर वो टू फोर्टी की देता है तो मैं सोचूंगा कि मैंने प्रॉफिट ले लिया टेन रुपीज़ का, क्योंकि उसको लॉस हो गया टेन रुपीज़ का, क्योंकि वो टू फिफ्टी का ख़रीदा हुआ है उसने और मुझे टू फोर्टी का दे रहा है। तो उसके लिए क्या माना जाएगा, ये सी पी। समझ में आ गया होगा। अब कस्टमर के जो आपका शॉपकीपर होता है, शॉपकीपर के लिए जो प्रिंट रेट होता है वो उसके लिए आप क्या सोच सकते हो, आप सीपी से कंपेयर कर सकते हो। मार्क प्राइस को आप सीपी भी बोल सकते हो, क्योंकि हम उसी फॉर्मूले से करेंगे। मैं जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया था, सारे हम एक ही क्वेश्चन से करेंगे, तो मैं तभी उससे कंपेयर कर रहा हूँ इसको, तो आपको समझ में आ गया होगा। तो given marked price of pair of jeans CP, तो जो जीन्स के दो दो जीन्स होंगी, दोनों जीन्स को मिला के कितना लिखा होगा उन पे फोर्टीन हंड्रेड फिफ्टी। तो मैं ये सोचूंगा कि जो शॉपकीपर है ना, वो शॉपकीपर ने इसको खरीदा होगा फोर्टीन हंड्रेड फिफ्टी में दो खरीदी होंगी, है ना। और क्या दिया है, marked price of each shirt, यहाँ पे भी सीपी समझ लेते हैं, है ना, क्योंकि उस पर लेबल लगा होगा, एक शर्ट पे लगा होगा कितने रुपीज़ का, रुपीज़ एट फिफ्टी। अब मुझे वो सस्ता देगा तो मैं सोचूंगा कि क्या हुआ, उसको लॉस हो गया, ठीक है। तो लेकिन जो कस्टमर है, कस्टमर को कितनी खरीदनी है, ये तो ईच शर्ट दे रखा है, जीन्स का तो ठीक है, चलो दो जीन्स लेनी थी उसको, यहाँ पे शर्ट भी उसको टू लेनी थी, देखिए तो टू शर्ट लेनी थी, तो मैं यहाँ पे mark price of two shirts कर लेता हूँ, क्योंकि मैं उसी के अकॉर्डिंग क्वेश्चन करूँगा। सो मार्क प्राइस, ये समझ में आ गया आपको, क्योंकि उसको जीन्स तो दो लेनी थी, दो जीन्स का पहले से ही फोर्टीन हंड्रेड फिफ्टी दे रखा था, लेकिन शर्ट का क्या दे रखा था, ईच का एट फिफ्टी दे रखा था, लेकिन उसको खरीदनी कितनी है, टू शर्ट्स, तो कितनी हो जाएंगी एट फिफ्टी, टू जीरो जा टू फाइव जा ठीक है, इतना हो जाएगा। अब जो कस्टमर है वो तो यही सोचेगा ना कि दो जीन्स जो है शॉपकीपर ने खरीदी है फोर्टीन हंड्रेड फिफ्टी की और दो दो शर्ट मैं लेने वाला हूँ, दोनों को मिला के शॉपकीपर ने खरीदा है सेवनटीन हंड्रेड का। ठीक है, अब अब शॉपकीपर क्या कर रहा है, डिस्काउंट दे रहा है। अगर शॉपकीपर डिस्काउंट दे रहा है इसका मतलब वो इससे सस्ता बेचने वाला है, तो खुद को क्या करवा रहा है, वो खुद को क्या कर रहा है, लॉस करवा रहा है। अगर मान लो मैं शॉप में जाता हूँ, ये टू फिफ्टी लिखा था जैसे, वो बोलेगा मैं थर्टी परसेंट आपको डिस्काउंट दूंगा, तो शॉपकीपर डिस्काउंट दे रहा है इस पर, तो मैं मैं तो ये सोचूंगा कि उसने टू फिफ्टी का ख़रीदा है, और वो अगर इस पर डिस्काउंट दे रहा है इसका मतलब मेरे माइंड में ये आएगा ओहो ये तो अपना लॉस करवा रहा है, क्योंकि वो क्या कर रहा है डिस्काउंट, मतलब वो कम में बेचना चाह रहा है, तो उसके लिए क्या हो गया, ये डिस्काउंट एक तरह से क्या हो गया, लॉस हो गया उसके लिए। ठीक है ना। तो हम क्या करेंगे, क्या दे रखा और according to question discount on all items कितना है टेन परसेंट, और लॉस परसेंट भी बोल सकते हैं हम, क्योंकि उसे डिस्काउंट दे रहा है तो अपना लॉस करवा रहा है वो, इससे महंगा बेचना चाहिए था उसने, तब वो अपना प्रॉफिट कमाता, हमारी नज़र में ये होता है ना। तो discount on all items equal to ten percent और loss percent equal to ten दे रखा है। तो क्या चीज़ मिसिंग है यहाँ पे, वही तो चीज़ पूछ रहे हैं ना, what would a customer have to pay for a pair of jeans. इसका मतलब क्या निकालना है, जब कस्टमर खरीदेगा तो शॉपकीपर के लिए क्या बन जाएगा, सेलिंग प्राइस। जैसी मान लो मैं एक शॉपकीपर शॉपकीपर हूँ, मेरे पास ये बुक है, अब जैसे इसको कोई खरीदने आएगा तो ये क्या बन जाएगा, इसका सेलिंग प्राइस बन जाएगा कि कितने में बेचूंगा मैं, है ना। तो हमें क्या निकालना है, सेलिंग प्राइस निकालना है। सो फॉर एस पी, अब देखिए यहाँ पे लॉस हो रहा है तो लॉस परसेंट का फॉर्मूला लगाएंगे हम, बहुत सिंपल से है। लॉस परसेंट का फॉर्मूला क्या होता है, C P minus S P upon C P multiply by hundred. Loss कितना करवाया उसने अपना टेन परसेंट, उसने बोला भाई मैं सब सारे आइटम्स पे क्या दूंगा, टेन परसेंट का ऑफ दूंगा। तो देखिए सी पी, अच्छा दोनों का सी पी तो निकालना पड़ेगा मैं, टोटल सी पी तो निकाला ही नहीं, टोटल सी पी भी निकालना पड़ेगा। टोटल कितने में खरीदा ये शॉपकीपर ने दोनों को, तो क्या करेंगे fourteen hundred fifty plus seventeen hundred, तो कितना आ जाएगा दोनों का, जीरो फाइव वन थ्री, है ना, टोटल सी पी। अब क्योंकि दोनों का हम एक साथ निकाल रहा हूँ मैं, तो three one five zero minus S P upon three one five zero multiply by hundred, ten multiply by three one five equal to three one five zero minus S P multiply by ten, three one five zero equal to इससे मल्टीप्लाई हो जाएगा three one five double zero minus ten C P S S P. अब क्या हो जाएगा, ये माइनस में तो इधर आ जाएगा तो कितना आ जाएगा, प्लस में आ जाएगा three one five double zero, ये किस में चल जाएगा, माइनस में, क्योंकि ये क्या है प्लस में है, इस साइड माइनस में जाएगा, है ना। अब क्या आ जाएगा टेन एस पी, ये हो जाएगा आपका जीरो, फिर आ जाएगा फाइव, फिर आ जाएगा थ्री, फिर एट, फिर आ जाएगा टू, तो टू टू एट, तो यहाँ टेन मल्टीप्लाई में है, two eight three five zero, तो डिवाइड में आ जाएगा, एस पी इक्वल टू कितना आ जाएगा, टू एट थ्री फाइव। तो जो शॉपकीपर है पूरा कितने में बेचेगा उसे, टू एट थ्री फाइव, और जो कस्टमर है वो कितना पे करेगा, इतना ही तो जितना सेलिंग प्राइस हो गया उसका, क्योंकि डिस जैसी मान लो ये शर्ट्स जो है, शर्ट्स और पेयर ऑफ जीन्स लेके मान लो वो काउंटर पे जाएगा, काउंटर पे क्या करेगा, जो शॉपकीपर का जो अकाउंटेंट होगा वहाँ पे, वो जितना रुपीज़ कट करेगा वो कितना कट करके देगा, टू एट थ्री फाइव का बिल देगा उसे। तो शॉपकीपर को इतना पे करना पड़ेगा, वो सॉरी कस्टमर को इतना पे करना पड़ेगा। तो हम लास्ट में क्या लिखेंगे, सो किसको पे करना है, कस्टमर को ही है, ठीक है, customer will have to pay equal to rupees two eight three five. बेटा एक चीज़ यहाँ पे ध्यान देने की थी, मैंने दोनों जो थे आइटम्स जीन्स और शर्ट दोनों को एक साथ ही निकाल के सॉल्व कर लिया, क्योंकि दोनों पर टेन परसेंट का डिस्काउंट था। अगर मान लीजिए कि जीन्स पे दिया होता टेन परसेंट का और शर्ट्स पे दिया होता फाइव परसेंट का, तो मैं अलग-अलग निकालता। कैसे, यहाँ पर फोर्टीन हंड्रेड फिफ्टी दे रखा है तो मैं पहले फॉर्मूला लगाता फोर्टीन हंड्रेड फिफ्टी लिखता, यहाँ पे अलग-अलग निकालता, टेन परसेंट के हिसाब से किसका निकालता, जीन्स कितने का पड़ेगा। फिर उसके बाद शर्ट पे अगर शर्ट्स पे दो शर्ट्स का अगर होता तो अगर फाइव परसेंट होता तो मैं फाइव परसेंट के अकॉर्डिंग किसका निकालता, शर्ट्स का निकालता। फिर क्या करता, दोनों सेलिंग प्राइस को प्लस करता। लेकिन इस क्वेश्चन में क्या था, सबसे बड़ी खास बात थी दोनों पे टेन परसेंट का था, तो दोनों का ही मैंने पहले क्या कर लिया, सी पी प्लस कर लिया। दोनों का सी पी या एम पी जिसको हम यहाँ पे कंपेयर कर रहे थे वो चीज़ मैंने प्लस कर लिया। दोनों का C P three one five zero था, दोनों पे ही टेन परसेंट का था, तो मुझे आसानी हो गई, मैंने एक ही में निकाल लिया। वरना कई जगह आपने सॉल्यूशन देखा होगा इसका, इसमें क्या कर रखा था, अलग-अलग निकालते हैं, तो अलग-अलग निकालने की ज़रूरत नहीं है, अलग-अलग वहाँ पे निकलता है जहाँ पे डिस्काउंट परसेंट अलग-अलग हो, ठीक है ना, वहाँ पे अलग-अलग निकालते हैं, फिर दोनों का एस पी को प्लस कर लेते हैं। Question number eight, the price of a TV is rupees thirteen thousand, the sales tax charged on it is at the rate of twelve percent, find the amount that Vinod will have to pay if he buys it. बोल रहा है कि एक टीवी का जो प्राइस है वो कितना है, थर्टीन थाउजेंड है, उसके बाद उस पर टैक्स लगता है ट्वेल्व परसेंट का, तो अगर विनोद उसको ख़रीदे तो उसे कितना रुपीज़ पे करना पड़ेगा। आइए समझते हैं इसे, ठीक है। मान लीजिए विनोद किसी शॉप में गए, ठीक है, इसको समझते हैं पहले। विनोद किसी शॉप में गए, उन्होंने एक टीवी देखा, नया टीवी लेना उन्हें, उन्होंने एक टीवी देखा। जैसा कि हमने पहले भी कहा था, किसी भी शॉप में हम जाते हैं, अगर मान लीजिए इस बुक को देख रहे हैं तो बुक में ये यहाँ पे टैग लगा होता है ना, ऐसी टीवी पर भी उन्हें टैग लगा हुआ दिखा, कितना, थर्टीन थाउज़ेंड का टैग लगा हुआ दिखा, ठीक है। तो इसका मतलब विनोद जी के माइंड में क्या आया होगा कि शॉपकीपर ने इसे कितने में ख़रीदा होगा, थर्टीन थाउजेंड में ख़रीदा होगा, क्योंकि टैक्स से तो पता चलेगा ना। जैसे इस बुक को, जैसे मैंने आपको दिखाया था, ये बुक को देखूँ तो मैं, मेरे माइंड में क्या आएगा कि ये बुक शॉपकीपर ने कितने में खरीदी है, टू फिफ्टी में। ऐसे ही टीवी में उन्होंने क्या देखा, टैग लगा हुआ देखा, कितना, थर्टीन थाउजेंड का। तो भैया अब क्या हुआ, उन्होंने बात करी किससे, शॉपकीपर से। शॉपकीपर से पूछा कि आप मुझे कितने में दोगे? तो शॉपकीपर ने बोला जी इस पे टैग तो लगा हुआ है थर्टीन थाउजेंड का, लेकिन आप पर मैं थोड़ा सा ना टैक्स भी लगाऊंगा क्योंकि मुझे गवर्नमेंट को देना होता है, ठीक है। अब वो टैक्स लगा रहा है कितना परसेंट का, ट्वेल्व परसेंट का। तो यहाँ पे क्या दे रखा है, द सेल्स टैक्स चार्ज कितना परसेंट का लगाया है, ट्वेल्व परसेंट का। अब देखिए बेटा, अगर सेल्स टैक्स लगाता है उस पर, मतलब कि उस पर कुछ टैक्स लगाएगा तो हमें ज़्यादा मनी देनी पड़ेगी, हमें ज़्यादा ज़्यादा मनी देनी पड़ेगी, तो इसका मतलब जो शॉपकीपर है उसे क्या होगा, प्रॉफिट होगा। तो दूसरे वर्ड्स में हम इसे क्या बोल सकते हैं, प्रॉफिट, प्रॉफिट परसेंट तो बोल सकते हैं। अगर उस फॉर्मूले से कंपेयर करेंगे, उस फॉर्मूले में रखेंगे तब क्या हुआ था, थर्टीन थाउजेंड का टैग लगा हुआ था। अब शॉपकीपर बोलता है ना ना मैं थर्टीन थाउजेंड में नहीं दूंगा, मैं ट्वेल्व परसेंट और चार्ज करूंगा इसके बाद। तो इसका मतलब वो प्रॉफिट तो कमा रहा है ना उस पर। तो हम दूसरे वर्ड्स में ये बोल सकते हैं क्या, profit percent equal to twelve. और ये प्राइस ऑफ ए टीवी को क्या उसके रिस्पेक्ट में क्या बात कर सकते हैं, कॉस्ट प्राइस। इसका मतलब शॉपकीपर ने कितने में खरीदा था, थर्टीन थाउजेंड में, लेकिन वो थर्टीन थाउजेंड में नहीं बेच रहा, वो क्या कह रहा है कि मैं इस पर टैक्स लगाऊंगा भैया ट्वेल्व परसेंट का। तो इसका मतलब वो क्या कमाने वाला है, इस पर प्रॉफिट कमाने वाला है। तो हम कौन सा फॉर्मूला लगाएंगे, प्रॉफिट परसेंट का। प्रॉफिट परसेंट का फॉर्मूला क्या होता है, S P minus C P upon C P multiply by hundred, ठीक है। तो प्रॉफिट परसेंट कितना था, ट्वेल्व। तो एस पी, एस पी तो निकालना है हमें कि कितना पे करना पड़ेगा उसको, किसको, विनोद को। तो सी पी, सी पी दे रखा है थर्टीन थाउजेंड अपॉन में थर्टीन थाउजेंड आ जाएगा सी पी की value multiply by hundred, two zero से टू जीरो कर जाएंगे, twelve multiply by one thirty equal to S P minus thirteen thousand, ठीक है। ट्वेल्व जीरो जा जीरो, ट्वेल्व थ्री जा थर्टी सिक्स, ट्वेल्व वन जा twelve, twelve plus three five fifteen, ठीक है। अब यहाँ कितना हो जाएगा, S P minus one three triple zero. अभी देखिए एस पी यहाँ पे प्लस में है तो प्लस में रहने दीजिए, ये माइनस में तो इस तरफ आ जाएगा प्लस में, थर्टीन थाउज़ेंड ठीक है। अब देखिए ज़ीरो, फिर ये आ जाएगा सिक्स, फिर ये आ जाएगा फाइव, फिर ये आ जाएगा फोर और ये आ जाएगा वन। एस पी ये ऐसा लिख सकते हैं हम S P equal to fourteen thousand five hundred sixty. So Vinod will have to pay equal to rupees fourteen hundred fourteen thousand five hundred sixty. फिर से समझते हैं, एक टीवी था, उस टीवी का टैग लगा हुआ था थर्टीन थाउज़ेंड का, इसका मतलब वो शॉपकीपर ने कितने में ख़रीदा होगा, थर्टीन थाउज़ेंड में ख़रीदा होगा। जैसे ही उन्होंने पूछा कि आप मुझे कितने का दोगे, तो शॉपकीपर ने क्या बोला कि मैं इसमें टैक्स लगा के दूँगा ट्वेल्व परसेंट का। इसका मतलब शॉपकीपर क्या कमाना चाह रहा है उस पर, और प्रॉफिट कमाना चाह रहा है, और प्रॉफिट लेगा, तो इसका मतलब प्रॉफिट परसेंट का फॉर्मूला लगेगा। तो अब विनोद जी अगर उसे खरीदना चाह रहे हैं तो शॉपकीपर क्या करेगा, सेल करेगा ना। तो इसका मतलब शॉपकीपर ने खरीदा और शॉपकीपर सेल कर रहा है। तो यहाँ पे मेन आदमी कौन है, शॉपकीपर, जो उसको क्या कर रहा है, सेल कर रहा है। तो सेलिंग प्राइस निकालना था, तो सेलिंग प्राइस का फॉर्मूला अगर निकालना है तो इसी फॉर्मूले से हो सकता है जिससे मैं आपको पहले से करा रहा हूँ, एक ही फॉर्मूले से सारे क्वेश्चन। तो प्रॉफिट परसेंट का फॉर्मूला लगाया, एस पी निकल आया हमारा। Question number nine, Arun bought a pair of skates at a sale where the discount given was 20%. If the amount he pays is rupees 1600, find the marked price. इस क्वेश्चन में बोल रहा है कि अरुण ने एक सेल से क्या किया, एक स्केट्स का पेयर परचेज किया और उसे कितने का डिस्काउंट मिला, ट्वेंटी परसेंट का डिस्काउंट मिला। If the amount he pays is rupees sixteen hundred, find the marked price. बेटा आपको एक क्वेश्चन ना थोड़ा सा आपको घुमा के दे रखा है, यहाँ पर देखना है आपको कि अरुण किसी को बेच नहीं रहा है। अगर अरुण किसी को बेच रहा होता तब ये सीपी होता। खुद से सोचिए, अरुण नहीं बेच रहा यहाँ पे, यहाँ पे जहाँ से उसने खरीदा है ना, जहाँ से उसने खरीदा है वो बेच रहा है इसे, शॉपकीपर बेच रहा है इसे, जहाँ सेल लगी थी वो शॉपकीपर बेच रहा है, या उस शॉप से, जिस शॉप से वो खरीद रहा है वो शॉप उसे सिक्सटीन हंड्रेड में बेच रही है। इसका मतलब ये क्या दे रखा है, सेलिंग प्राइस दे रखा है। तभी तो वो बोला फाइंड द मार्क्ड प्राइस, मतलब कि जिससे उसने खरीदा उस आदमी ने कितने का ये खरीदा होगा। नहीं आया समझ? फिर से देखिए, अरुण ने क्या खरीदा, एक पेयर ऑफ स्केट्स खरीदा। अगर उसने पेयर ऑफ स्केट्स खरीदा है तो इसका मतलब वो कहीं शॉप में गया होगा ना। शॉप में क्या होगा, एक आदमी होगा, उससे खरीदा है ना ये, उससे खरीदा। इसका मतलब जिस जिससे खरीदा ना वो है शॉपकीपर, उसने भी तो कहीं और से खरीदा होगा, तभी तो इसको बेचा। किसको, अरुण को।
अरुण को उसने कितने में दिया? सिक्सटीन हंड्रेड में, और खुद कहीं से खरीदा होगा, बाय किया होगा कहीं से। तो इसका मतलब खरीद तो कौन रहा है? शॉपकीपर। अरुण को तो सिर्फ क्या करना पड़ रहा है? अरुण को तो सिर्फ रुपए पे करने पड़ रहे हैं। किसको? शॉपकीपर को। शॉपकीपर उसे बेच रहा है, ना कि अरुण उसे कहीं बेचने वाला है। अगर अरुण कहीं बेचने वाला होता तब हम बोल देते ये सीपी है उसका, और अगर वो किसी को बेच रहा होता तब बोलते कि उसने कितना प्रॉफिट या लॉस करा। अरुण नहीं बेच रहा, अरुण तो खरीद रहा है, और अरुण खरीद रहा है इसका मतलब, इसका मतलब शॉपकीपर यहाँ पे मेन है, शॉपकीपर मेन है। इसका मतलब शॉपकीपर ने क्या खरीदा होगा? पहले से कहीं और से खरीदा होगा और अरुण को बेच रहा है कितने का? सिक्सटीन हंड्रेड का। तो आपसे इस क्वेश्चन में यही पूछा गया है कि जो स्केट्स खरीदे हैं ना शॉपकीपर ने, स्केट्स का पेयर खरीदा हुआ है, वो कितने में खरीदा हुआ है? जितना उसने अरुण को सिक्सटीन हंड्रेड में बेचा। तो इसका मतलब गिवन क्या दिया है यहाँ पे? सेलिंग प्राइस दिया हुआ है, सेलिंग प्राइस ऑफ स्केट्स कितना दे रखा है? रुपीज सिक्सटीन हंड्रेड। इतना सेलिंग प्राइस है, इसने पे किया हुआ है। देखो इसने पे किया है, इसका मतलब इसने खरीदा हुआ है, इसने खरीदा हुआ है तो इसका मतलब किसने बेचा हुआ है? शॉपकीपर ने बेचा हुआ है इसको, ठीक है। डिस्काउंट, डिस्काउंट कितना? ट्वेंटी परसेंट। इसका मतलब शॉपकीपर ने इसको डिस्काउंट दिया हुआ है, इसका मतलब शॉपकीपर ने महंगा खरीदा है इससे। शॉपकीपर अपना क्या करवा रहा है? लॉस करवा रहा है। डिस्काउंट मतलब क्या होता है? लॉस। लॉस परसेंट कितने का दे रखा है? ट्वेंटी। डिस्काउंट तो लॉस हो गया, ठीक है ना। टैक्स लगा तो चार्ज, प्रॉफिट, तो डिस्काउंट मतलब लॉस। तो यहाँ पे क्या लगेगा? लॉस परसेंट का फॉर्मूला लगेगा। लॉस परसेंट का फॉर्मूला होता है C P minus S P upon C P multiply by hundred, और यहाँ पे पूछा हुआ है सी पी, तो लॉस कितना है? ट्वेंटी, ठीक है। और C P minus S P, selling price shopkeeper ने कितने का बेचा उसे? सिक्सटीन हंड्रेड का, ठीक है। C P multiply by hundred. अब क्या करेंगे, ट्वेंटी से सी पी मल्टीप्लाई हो जाएगा ट्वेंटी सी पी, यहाँ पे आ जाएगा C P minus sixteen hundred multiply by hundred, twenty C P, hundred से ये मल्टीप्लाई आ जाएगा हंड्रेड सी पी, और हंड्रेड से ये भी मल्टीप्लाई आ जाएगा, कितने जीरो आ जाएंगे? फोर जीरो आ जाएंगे, ठीक है ना। अब देखिए बेटा, ये माइनस में इसको इस तरफ ले आते हैं, ये पॉजिटिव आ जाएगा और ये कितना आ जाएगा? हंड्रेड सी पी, और ये प्लस में तो इस तरफ किस में आएगा? माइनस ट्वेंटी सी पी। अब sixteen followed by four zeros equal to eighty C P. इसको ऐसे लिख देते हैं तो eighty C P equal to one six followed by four zeros, C P equal to one six triple zero zero upon eighty.
स्टूडेंट्स, कई जगह आपने देखा होगा कि ये जो क्वेश्चन कराया जाता है ये अलग-अलग फॉर्मूले से कराया जाता है। हमने शुरू से अभी तक एक ही फॉर्मूले पे किया हुआ है, या तो प्रॉफिट परसेंट का या तो लॉस परसेंट का। तो आपको ऐसे आना चाहिए, सोच, सोच आपकी ना थोड़ा आपको आगे तक बढ़ानी है। आपको ये सोचना है कि अरुण यहाँ पे मेन है या शॉपकीपर मेन है। यहाँ पे शॉपकीपर मेन था, शॉपकीपर ने उसको बेचा हुआ है और शॉपकीपर ने कहीं और से ख़रीदा है, तो शॉपकीपर के लिए वो प्राइस क्या था जितने में शॉपकीपर ने ख़रीदा था, ये पूछा गया था वहाँ पे, find the marked price. Arun ने तो सिर्फ रुपये पे किए, और रुपये पे कब करता है कोई? रुपये पे कब करते हो? जब कोई बेच रहा होता है ना। अगर मान लीजिए आप मार्केट में जा रहे हैं और टोमेटो ले रहे हैं, ठीक है, टोमेटो आप, आप पे कर रहे हैं, उसके लिए पैसे पे कर रहे हैं, तो इसका मतलब बेच कौन रहा है? सब्जी वाला बेच रहा है उसे, तो इसके लिए वो सेलिंग प्राइस उसके लिए है, आपके लिए तो सीपी है। आप अपने लिए सीपी तब सोचेंगे जब आप किसी और को बेच रहे होंगे। अगर आप किसी और को बेच रहे हो तब अपने को सीपी मान लेंगे जितने में आपने ख़रीदा है, और जिसको बेच रहे होंगे आप उसको सीपी मानना होता है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको समझना बहुत ज़रूरी है कि कौन यहाँ पे सेलर है, कौन यहाँ पे बायर है, ठीक है। So marked price of pair of skirts equal to rupees two thousand आ जाएगा। Now question number tenth, I purchased a hair dryer for rupees five thousand four hundred including eight percent VAT. Find the price before VAT was added. ये क्वेश्चन भी क्वेश्चन नंबर नाइन्थ की तरह ही है, गौर से देखिए और समझिए। I purchased a hair dryer for rupees five thousand four hundred. मैंने एक हेयर ड्रायर ख़रीदा कितने में? फाइव थाउजेंड फोर हंड्रेड में। क्या मैंने इसे किसी और को बेचा? कहीं पर दिख रहा है आपको कहीं पे मैंने सेल किया? नहीं किया है, मैंने कहीं सेल ही नहीं किया इसे। तो ये मेरे लिए सीपी नहीं है, ये मेरे लिए सीपी नहीं है, ये शॉपकीपर के रिस्पेक्ट में बात करना चाह रहा है आपसे। ये देखिए, find the price before VAT was added, इसका मतलब वो जिससे खरीदा है ना उसने, ये इस क्वेश्चन की तरह, कौन सा क्वेश्चन था, क्वेश्चन नंबर ये एट्थ, जैसे इसमें टैक्स लगा दिया था, टैक्स से पहले का रेट पूछ रहा है आपसे, टीवी का जैसे पूछा था, इसमें टैक्स लगाने के बाद रेट बाद में पूछा था, विनोद ने सेलिंग प्राइस बताया था हमने। तो ऐसे ही यहाँ पर भी I purchased hair dryer for rupees five thousand four hundred, मैंने एक हेयर ड्रायर ख़रीदा, लेकिन बेचा किसने? शॉपकीपर ने बेचा है। तो शॉपकीपर के रिस्पेक्ट में हम बात करेंगे। अगर मैंने किसी और को बेचा होता एट परसेंट वैट लगा के, तो बिल्कुल मैं इसको सीपी बोलता अपने लिए, लेकिन ये क्या है, एसपी है यहाँ पे। क्यों? क्योंकि ये शॉपकीपर ने मुझे दिया है, मैंने किसी और को नहीं दिया। अगर मैं किसी और को दूं तब ये सीपी है।
और तब मैं बात करूँगा कि मैंने कितने में बेचा, तब सेलिंग प्राइस पूछूँगा मैं आपसे। यहाँ पे नहीं पूछा गया, यहाँ पे तो सेलिंग प्राइस खुद दिया हुआ है, क्योंकि शॉपकीपर यहाँ पे क्या है, मेन है। उसने क्या किया है, मुझे फाइव थाउजेंड फोर हंड्रेड में बेचा हुआ है एट परसेंट का टैक्स लगाने के बाद, मतलब एट परसेंट उसने प्रॉफिट कमाया है और ज़्यादा। और उससे ये हमें ये पूछ रहा है कि बिफोर वैट क्या प्राइस था उसका हेयर ड्रायर का। तो है यहाँ पे क्या गिवन है, given S P of hair dryer कितना है, रुपीज फाइव थाउजेंड फोर हंड्रेड। ठीक है, शॉपकीपर ने मुझे कितने में दिया, फाइव थाउजेंड फोर हंड्रेड में। वैट कितना है इसमें, वैट कितना लगाया उसने, एट परसेंट। ये वैट लगाया तो इसका मतलब वो क्या कमा रहा है इस पर, प्रॉफिट, और प्रॉफिट कमा रहा है वो, क्योंकि वो टैक्स लगा रहा है हम पे, वैल्यू एडेड टैक्स बोलते हैं उसको, वैल्यू एडेड टैक्स कितना लगा रहा है, एट परसेंट। इसका मतलब वो हमसे क्या कमा रहा है इस पर, प्रॉफिट भी कमाया उसने। तो हम क्या लगाएँगे, कौन सा फॉर्मूला लगाएँगे, प्रॉफिट परसेंट का। प्रॉफिट परसेंट का फॉर्मूला होता है S P minus C P upon C P multiply by hundred. सारे क्वेश्चन एक ही फॉर्मूले पे होंगे, या तो प्रॉफिट या तो लॉस पे। तो प्रॉफिट कितना कमाया उसने, एट परसेंट का, क्योंकि वो टैक्स लगा रहा है हम पे। और मुझे कितने का दिया उसने, मैंने ख़रीदा है तो उसने कितने में बेचा मुझे, फाइव थाउजेंड फोर हंड्रेड में। और उसने कितने में ख़रीदा ना, ये पता करना है हमें, ये कितना उसका प्राइस था बिफोर वैट। तो क्या करेंगे यहाँ पे एट से मल्टीप्लाई करेंगे, एट सी पी आ जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा five four double zero minus C P multiply by hundred. अब क्या हो जाएगा, eight C P five four double zero, दो जीरो और आ जाएंगे, हंड्रेड से मल्टीप्लाई होगा, हंड्रेड सी पी। ठीक है, अब ये हंड्रेड सी पी यहाँ माइनस में तो क्या किस में आ जाएगा, प्लस में आ जाएगा, hundred C P five four ये आ जाएगा। ठीक है, one zero eight C P equal to fifty four, तो सी पी इक्वल टू क्या आ जाएगा, five forty two three upon one zero eight, क्योंकि ये दोनों मल्टीप्लाई में डिवाइड में आ जाएगा सी पी इक्वल। अब देखो फिफ्टी फोर वन जा और फिफ्टी फोर टू जा, ठीक है, फिफ्टी फोर टू जा वन जीरो एट होता है, वन वन के आगे कितने zero, one two three four, two three four, नीचे आ जाएगा टू, तो सी पी इक्वल टू कितना हो जाएगा, फाइव थाउजेंड। तो इसका मतलब शॉपकीपर भैया जो थे ना, उन्होंने फाइव थाउजेंड का ख़रीदा था इसे, और फाइव थाउजेंड का ख़रीदने के बाद मुझे कितना परसेंट टैक्स लगा दिया, एट परसेंट का टैक्स लगा दिया। और टैक्स लगा दिया कितने, एट परसेंट का। उसके बाद मुझे कितना पे करना पड़ा उनको, फाइव थाउजेंड फोर हंड्रेड। इसका मतलब उन्होंने सेल किया है कितने में, देखो अब पूरी स्टोरी हो गई। शॉपकीपर जो था उसने ख़रीदा है कितने में? फाइव थाउजेंड में। और मैंने कितना पे किया? मैंने जब ख़रीदा है, मैंने कितने में ख़रीदा है? फाइव थाउजेंड फोर हंड्रेड में। ये तो उनके लिए बहुत कम था, उन्होंने टैक्स लगाया, उन्होंने प्रॉफिट कमाया, ये एट परसेंट का वैट लगाया उन्होंने, तब जाके इतना रुपये का उनको मुझे पे करना पड़ा। So marked price of hair dryer equal to rupees five thousand. Now question number 11, an article was purchased for rupees 1239 including GST of 18%. Find the price of the article before GST was added. फिर से वही question, question number ninth, question number tenth की तरह ही क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ भी है। एक आर्टिकल को ख़रीदा गया, कोई चीज़ होगी उसको ख़रीदा गया कितने में? 1239 में, including GST of 18%। Find the price of the article before GST was added. अब देखिए बेटा, ये आर्टिकल का परचेज लिख रखा है, लेकिन ये रियल में सेलिंग प्राइस है, क्योंकि ये आर्टिकल को खरीद के किसी और को नहीं बेचा गया है। अगर किसी और को बेचा गया होता तो हम बोल देते हाँ ये सीपी है और किसी और को जीएसटी लगा के बेचे तो ये फिर उसके बाद एसपी निकालना है। यहाँ पे तो पहले ही आर्टिकल सेल हो चुका है, किसे? जिसने खरीदा है उसको सेल हो चुका है। एक शॉपकीपर रहा होगा, उसने कहीं से खरीदा होगा और ख़रीदने के बाद कितने में बेचा हुआ है? 1239 में। फिर से समझिए, यहाँ पे एक शॉपकीपर रहा होगा, एक शॉपकीपर रहा होगा, उसने कुछ खरी-, कुछ में ख़रीदा होगा, कुछ सीपी रहा होगा, लेकिन उसने बेचा कितने में? 18% का टैक्स प्लस किया उसमें। 18% का टैक्स प्लस करने के बाद कितने में दे दिया? 1239 में सेल कर दिया। लेकिन जिस आदमी ने बात करी ना, उसने अपने तरह से बात की कि मैंने ख़रीदा, तो उसने ख़रीदा तो उसने सही बताया कि an article was purchased for 1239। उसने तो अपनी तरफ से सही बोला कि इतने में ख़रीदा है, लेकिन अगर हम शॉपकीपर के पॉइंट ऑफ व्यू से बोलें तो उसने क्या करा है, इसे, इसे बेचा है इस आदमी को और कहीं से उसने ख़रीदा है, क्योंकि ये पूछ रहा है कि find the price of the article before GST was added. जब जीएसटी ऐड किया होगा उससे पहले तो शॉपकीपर के पास रहा होगा ना। जीएसटी इस पर कोई भी टैक्स लगाया है, टैक्स तो तब लगाया होगा ना जब शॉपकीपर ने बेचा होगा, तो शॉपकीपर के पास रहा होगा ना उस समय। तो ये तो शॉपकीपर ने कितने में ख़रीदा ये चीज़ पूछा गया है, है ना। तो देखते हैं यहाँ पे given SP of an article कितना है बेटा, रुपीज 1239। ये सेलिंग प्राइस है उसका, इतने में बेचा है किसने, शॉपकीपर ने, कीपर ने, शॉपकीपर ने बेचा है, ठीक है। जीएसटी of eighteen percent. अब क्या लगाया है इस पर? जीएसटी लगाया है, तो इसका मतलब उसने क्या लगाया होगा? प्रॉफिट कमाया होगा ना इस पर। Profit percent equal to eighteen. अगर कोई उस पर जीएसटी लगा रहा है तो जीएसटी लगाने का मतलब उस पर टैक्स लगा रहा है, और टैक्स जब लगाएगा तो इसका मतलब वो क्या कमा रहा होगा? प्रॉफिट कमा रहा होगा। प्रॉफिट कितने परसेंट का? एटीन परसेंट का। तो हम कौन सा फॉर्मूला लगाएंगे? प्रॉफिट परसेंट का। तो प्रॉफिट परसेंट का फॉर्मूला होता है S P minus C P upon C P multiply by hundred. ठीक है, प्रॉफिट कितने का? एटीन परसेंट का प्रॉफिट कमाया उसने। सेलिंग, सेलिंग प्राइस कितने में बेचा उसने उसको? वन टू थ्री नाइन, और ये C P upon C P multiply by hundred. ठीक है, एटीन से मल्टीप्लाई हो जाएगा eighteen C P, one two three nine minus C P multiply by hundred, eighteen C P equal to one two three nine double zero minus hundred C P. अब देखिए माइनस में है, ये इस तरफ आएगा तो किसमें आ जाएगा? प्लस में। Hundred C P equal to one two three nine double zero, ये आ जाएगा one hundred eighteen C P plus हो जाएगा one two three nine double zero. ये मल्टीप्लाई में तो ये किसमें आएगा? डिवाइड में। डिवाइड में आ जाएगा वन वन एट। अब टू से डिवाइड कर लेते हैं, टू फाइव जा टेन और टू नाइन जा एटीन, और यहाँ हो जाएगा टू सिक्स जा, फिर आ जाएगा ट्वेल्व, टू वन जा, टू नाइन जा, टू फाइव जा, जीरो जा। अब वैसे तो होगा नहीं डिवाइड, यहाँ चेक कर लेते हैं ऐसे डिवाइड करके। Six one nine five zero fifteen nine, fifty nine one जा फिफ्टी नाइन, दो रह गया यहाँ पे नाइन, एक उतर गया नाइन। अब देखिए ट्वेंटी नाइन में डिवाइड होता नहीं, जीरो लग जाएगा तो क्या आ जाएगा यहाँ पे फाइव उतर जाएगा। ठीक है, तो फिफ्टी नाइन के टेबल में यहाँ पे कहाँ जाएगा? फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, तो फाइव पे ट्राई करते हैं। फाइव नाइन जा फोर्टी फाइव, फाइव फाइव जा twenty five plus twenty nine हो गया, ये कट गया और एक जीरो आ गया तो कितने पे आ गया? जीरो पे। तो कितना आया? वन जीरो फाइव जीरो। अब पूरी स्टोरी को फिर से समझते हैं। देखिए जो शॉपकीपर था उसने, जिसने इसको बेचा है, कितने में बेचा है उसने शॉपकीपर ने? वन टू थ्री नाइन में, और उसने ख़रीदा कितने में इसको? One zero five zero. Tax लगाया उसने, जीएसटी, जीएसटी टैक्स लगाया, इसका मतलब उसने प्रॉफिट भी कमाया उस पर। ठीक है, तो हम लास्ट में क्या लिखेंगे? So price of article before GST added equal to rupees one zero five zero. Thank you students.